बहुत समय पहले की बात है, दूर किसी गांव में मीना नाम की लड़की अपने पिता रामू और मां ललिता के साथ रहती थी। रामू एक मछुआरा था जो कि नदी से मछलियां पकड़कर दुकानों में बेचता था। मीना की शादी करने की उम्र हो चुकी थी और रामू बहुत गरीब था और वो बस यही सोचता रहता था कि वो अपनी बेटी की शादी किस तरह से करेगा। लेकिन फिर भी वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता कि उसके घर में ज़्यादा पैसे आए और उसका घर अच्छे से चले। मीना के पास जो था वो उसी में खुश रहती। वो कभी भी अपने माता-पिता को कुछ लाने को नहीं कहती और मीना के इस बर्ताव से राजू भी बहुत खुश था। राजू अपनी बेटी से बहुत प्यार करता था क्योंकि वो राजू और ललिता की इकलौती बेटी थी जिसे उन दोनों ने बहुत लाड प्यार से पाला था। रामू को मछली बेचकर जितने भी पैसे मिलते वो खुशी-खुशी उन पैसों को घर ले आता और जमा करके रख देता और ज़रूरत के समय ही उन पैसों का इस्तेमाल करता। मीना बहुत ईमानदार और दयालु थी जो कि कभी भी किसी भी चीज़ का गलत इस्तेमाल नहीं करती थी और वो हमेशा खुशी से रहती थी। ऐसे ही बहुत समय बीत जाता है। अब रामू की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब रहने लगी और एक दिन ज़्यादा तबीयत खराब होने की वजह से रामू की मृत्यु हो गई। मीना और ललिता को बहुत दुख हुआ और वो दोनों अब यही सोच रहे थे कि उनका घर कैसे चलेगा, क्योंकि घर में अब कमाने वाला कोई नहीं था और एक शादी लायक बेटी थी। ललिता को अब यही चिंता सताती रहती, पता नहीं बेटी, मैं अकेले इस उम्र में तेरी शादी कैसे करूंगी, सारा काम कैसे संभालूंगी। अरे माँ, आप चिंता मत करो, मैं हूं ना, मैं अपनी शादी के सारे काम संभाल लूंगी और काम करने भी मैं जाऊंगी, जिससे घर में अच्छे खासे पैसे आएंगे। अरे पगली, कैसी बातें कर रही है, अपनी शादी में तो खुद ही काम करेगी और पैसों के लिए तो कौन सा काम करेगी। जो काम पिताजी करते थे वही काम मैं भी करूंगी। पिताजी मछलियां बेचकर सभी का गुजारा करते थे, मैं भी मछलियां बेचूंगी और हम दोनों बहुत खुशी से रहेंगे। और आप मेरी शादी की चिंता मत करो माँ, जब मेरी शादी होगी तब देखी जाएगी। और ऐसा सोचकर मीना मछलियां पकड़ने जाती है। उसे पहले दिन ज़्यादा मछलियां नहीं मिलती और उसकी मछलियां ज़्यादा बिकती भी नहीं, लेकिन उसने हार नहीं मानी। उसको पैसों की बहुत ज़रूरत थी, इसलिए उसने अपना काम जारी रखा और समय के साथ-साथ उसका काम चलना शुरू हो गया। ऐसे ही एक दिन मीना के गांव में एक सैनिक आया और गांव के सभी लोगों को ये संदेश देता है कि राजकुमार अपने विवाह के लिए एक सुंदर सी राजकुमारी को ढूंढ रहे हैं।
और यही बात ललिता को भी पता चल जाती है और ऐसा सोचकर उसका मन उदास हो जाता है। मेरी इतनी हैसियत कहाँ कि मैं अपनी बेटी की शादी राजकुमार से कराऊं। मेरी बच्ची किसी तरह मेरा और अपना गुजारा कर रही है और अगर वही चली जाएगी तो मैं किसके साथ रहूंगी? मेरा तो कोई सहारा ही नहीं होगा। पर एक ना एक दिन उसे शादी करके अपने ससुराल तो जाना ही है। और ऐसा सोचकर ललिता बहुत उदास होती है। ऐसे ही वो रोज सुबह जल्दी मछलियां पकड़ने जाती और उन्हें बेचती। उसको जितने भी पैसे मिलते हैं वो कभी भी उन्हें फालतू चीजों में खर्च नहीं करती, जरूरत की चीजों में ही खर्च करती। उसकी माँ को अपनी बेटी का ये व्यवहार बहुत पसंद था और वो दोनों बहुत खुशी से रहने लगे। ललिता मीना को ये बात बता देती है कि अरे बेटी, तुझे पता है राजकुमार अपने विवाह के लिए राजकुमारी को ढूंढ रहा है। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है माँ। हाँ बेटी, और मैं चाहती हूँ कि तू भी राजकुमार के पास जाए, क्या पता वो तुझे ही पसंद कर ले। वैसे भी तू तो दिखने में काफी सुंदर है। हाँ हाँ माँ, आप सही कह रही हो, मैं भी महल में जाऊंगी। हाँ बेटी, पर तुझे सुंदर बनकर जाना होगा। लेकिन माँ, क्या पता मेरी शादी किसी और अच्छे इंसान से हो जाएगी। अब जरूरी तो नहीं कि मेरी शादी राजकुमार से ही होगी। राजकुमार को तो कोई और अच्छी राजकुमारी मिल जाएगी। महल में तो बहुत सारी लड़कियां होंगी, राजकुमार किसी को भी पसंद कर सकते हैं। हाँ ये तो है, मैं तो बस यही चाहती हूँ राजकुमार अपनी राजकुमारी के साथ खुशी से रहे। अच्छा माँ, मैं चलती हूँ। आज मैंने मछलियाँ नहीं बेची, इसलिए मैं मछलियाँ बेचने जा रही हूँ, फिर आकर खाना बना दूंगी। ठीक है बेटा, संभल कर जाना। कितना काम करती है मेरी बेटी, काश मैं थोड़ी अमीर होती, फिर मेरी बेटी को इतनी मेहनत तो नहीं करनी पड़ती। फिर मीना मछलियाँ पकड़ने निकल जाती है, लेकिन वो जिस नदी में मछलियाँ पकड़ने जाती है उस नदी में ज़्यादा मछलियाँ नहीं थी और यही सोचकर वो आगे निकल जाती है। आगे उसे एक नदी मिलती है तो वो सोचती है कि क्यों ना वो इसी नदी में मछलियाँ पकड़ ले और फिर उसे बहुत मछलियाँ मिलती है। जब वो आ रही होती है तब उसे एक मेहंदी का पेड़ दिखाई देता है। तभी उसे अपनी माँ की बात याद आती है कि उन्होंने कहा था कि राजकुमार अपने लिए राजकुमारी ढूंढ रहे हैं और ऐसा सोचकर मीना सोचती है, अब जरूरी तो नहीं कि राजकुमार मुझे ही पसंद करे, लेकिन फिर भी राजमहल में तो मैं भी जाऊंगी, तो क्यों ना मैं इसी मेहंदी के पेड़ में से पत्ते ले लूं और उन्हें पीसकर मैं खुद ही मेहंदी लगा लूंगी। वैसे भी मुझे थोड़ी बहुत मेहंदी लगानी तो आती ही है। फिर मीना उस मेहंदी के पेड़ में से कुछ मेहंदी के पत्ते ले लेती है और घर जाकर उसे पीस लेती है और उन्हें लगा लेती है और उसे सूखने के बाद धो लेती है। मेहंदी काफी ज्यादा अच्छी रची थी और मीना के हाथों में वो मेहंदी काफी अच्छी लग रही थी। इसके बाद उसकी माँ ललिता कहती है, बेटी मैंने सारा काम तो कर दिया है, बस थोड़े बर्तन रह गए हैं, तू धो देगी क्या? हाँ हाँ माँ, मैं अभी धो देती हूँ। और आपने घर के काम क्यों किया, आप मुझे कह देती। बेटी तेरे हाथों में तो मेहंदी लगी थी और अगर तू काम करती तो तेरे हाथ की मेहंदी खराब हो जाती, इसलिए मैंने सोचा कि मैं ही काम कर लेती हूँ। और फिर मीना बर्तन धोने चली जाती है, लेकिन जैसे ही मीना एक बर्तन को छूती है उसके साथ चमत्कार हो जाता है और वो ये देखकर हैरान रह जाती है। अरे माँ, ये क्या हो गया? ये बर्तन सोने का कैसे हो गया? जैसे ही मीना ने एक और बर्तन को छुआ वो सोने में बदल गया। उसके बाद उसने दो तीन बर्तन और छुए, वो भी सोने में बदल गए। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। फिर ललिता आती है और कहती है, अरे हाँ, ये बर्तन तो सोने के हो गया, ये चमत्कार कैसे हो गया? ललिता और मीना को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि उनके साथ ये क्या हो रहा है, कि अचानक ही ये बर्तन सोने में कैसे बदल गया। और इसी तरह मीना घर की कई चीजें छूती है और तुरंत ही वो चीजें सोने में बदल जाती है। पर ललिता को अब ये समझ आ चुका था कि मीना के हाथों में जो मेहंदी लगी हुई है वो जादुई है। बेटी, अब मुझे समझ आ गया है, तेरे हाथों में जो मेहंदी लगी हुई है वो जादुई है। इस जादुई मेहंदी की वजह से ही ये सब चमत्कार हो रहा है। हाँ माँ, मुझे भी ऐसा ही लगता है, ये मेहंदी ही जादुई है और इसी की वजह से सब कुछ सोने में बदल रहा है। ये भगवान का ही आशीर्वाद है। मीना और ललिता दोनों ही खुश हो जाते हैं। उन दोनों की खुशी का ठिकाना ही नहीं रहता और जल्द ही वो दोनों अब अमीर हो जाते हैं। उनके पास अब खुद का घर था जिसमें कि वो बहुत खुशी से रह रही थी। काफी दिन हो गए थे पर वो मेहंदी उतर ही नहीं रही थी। कुछ दिनों बाद राजमहल में जाने का समय आता है। मीना तैयार हो जाती है और वो काफी अच्छी लग रही थी और वो राजमहल में पहुंच जाती है।
पता नहीं राजकुमार मुझे पसंद करेंगे भी या नहीं। इतना सोच रही होती है कि तभी राजकुमार आते हैं। राजकुमार जैसे ही मीना को देखते हैं वो पहली नजर में ही मीना को पसंद कर लेते हैं। राजकुमार मीना के पास आते हैं और कहते हैं,
आप हमें बहुत पसंद आई, क्या आप मुझसे शादी करेंगी?
ये सुनकर मीना तो बहुत खुश हो गई। क्या आप मुझसे शादी करना चाहते हैं? मैं आपसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। और घर आकर मीना ये बात अपनी माँ को बताती है। सुनो माँ, आपको पता है राजकुमार ने मुझे पसंद कर लिया। मुझे तो लग ही नहीं रहा था कि राजकुमार मुझे पसंद करेंगे और उन्होंने शादी के लिए भी मुझे बोला है। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। मुझे पता था राजकुमार मेरी बेटी को ही पसंद करेंगे, क्योंकि तू इतनी खूबसूरत और अच्छी जो है। और कुछ ही दिनों में मीना और राजकुमार की शादी हो जाती है। दोनों हंसी खुशी से रहने लगते हैं।